यदि आपके घर की दीवारें मजबूत नहीं हैं तो आपका घर जो है वो सुरक्षित नहीं माना जाएगा। दीवारों को मजबूत बनाने के लिए किन बातों का हमें ध्यान रखना है, आइए जानते हैं उनके बारे में। सबसे पहले बात करेंगे mortar बेड की जो थिकनेस है वो आपको 12 से 14 एम mm रखनी है। क्रॉस जॉइंट का विशेष तौर से ध्यान रखिए। ईंटों के बीच में जो जॉइंट होता है, जहां पर mortar जो है वो फिल किया जाता है, सबसे पहले आपको ध्यान देना है कि mortar को क्रॉस जॉइंट के बीच में अच्छे से भरा जाना चाहिए। क्रॉस जॉइंट की थिकनेस जो है वो 10 से 12 एम mm होनी चाहिए। ध्यान रहे, क्रॉस जॉइंट की पोजीशन जो है वो अल्टरनेट वे में होनी चाहिए। ईंट का जो ऊपरी भाग होता है, जहां पर कंपनी अपना नाम लिखती है, टेक्निकल टर्म में उसे फ्रोक कहते हैं। फ्रोक की पोजीशन जो है वो अपवर्ड डायरेक्शन में होनी चाहिए। साथियों, इन सभी बातों का ध्यान रखने से आपकी दीवारों में कभी भी दरारें नहीं आएंगी।